Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. लेकर के आए हैं आपके लिए नई concept finding the highest term, highest coefficient term. यहाँ पे क्या आएगा, highest coefficient term in a binomial expansion. कोई आपके पास में बाइनोमियल एक्सपेंशन दी गई है या नहीं भी दी गई है तो बिना सॉल्व करे आप कैसे बता सकते हैं कि इसका हाईएस्ट कोफिशिएंट कौन सा होगा। तो देखिए आपको करना क्या है, आपके पास कोई भी एक्सपेंशन दी गई है इस फॉर्म की, यदि फिलहाल ये देखिए मैं आपको एक क्वेश्चन पहले बता देता हूँ। जैसे ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया हुआ है कि which term has the greatest coefficient of the expansion. आपके पास जो सीरीज दी गई है one plus two x upon three whole to the power fifteen है। आपसे पूछा गया है इसका कौन सा कोफिशिएंट जो होगा सबसे ज़्यादा होगा। ओके, देखिए टू बाई थ्री आ गया ना यहाँ पे, इसलिए आपको ये प्रॉब्लम करेगा। आप डायरेक्टली नहीं निकाल सकते हैं, जैसे आप सिंपल निकालते रहे कि ए, मतलब मिडिल टर्म जो होता था वो सबसे ज़्यादा इसमें एक्सपेंशन में कोफिशिएंट होती थी, वो ऐसे निकलेगा क्योंकि इसमें अपॉन में टर्म्स दिए गए हैं। तो कैसे निकलेगा देखिए अपने पास में, इसके लिए मैं आपको पूरी प्रोसीजर आपको समझाता हूँ। देखिए अगर आपके पास में कोई एक्सपेंशन है one plus x plus a whole to the power n, तो आपके लिए रूल क्या होता है, रूल ये होता है कि अगर आपका ग्रेटेस्ट टर्म है, कोई भी ग्रेटेस्ट कोफिशिएंट टर्म है, तो T R plus one upon T R, T R इसमें जो कोफिशिएंट आएगा एक्स का कोफिशिएंट हमेशा क्या होगा, ग्रेटर देन वन होगा। ये जो आपके पास T R plus one upon T R में जो कोफिशिएंट आएगा एक्स का वो क्या होगा, ग्रेटर देन वन होगा। तो आइए देखते हैं, यहाँ पे मैं आपके सामने टर्म्स निकालता हूँ, बाद में कोफिशिएंट कंपेयर कर दूंगा। तो T R plus one equal to N C R x to the power n minus r a की पावर are, और अपने पास में देखिए ये क्या होता है अपने पास में, तो मैंने पूरा पूरा एक्स का टर्म एक्स मान लिया, चाहे जो कुछ भी हो, और जो कांस्टेंट टर्म है मैंने उसको ए मान लिया है इस एक्सपेंशन में, याद रखिएगा। ओके, अगला देखिए टी आर जो सॉल्व होगा वो कितना आएगा, N C R minus one x की power n minus r plus one और ए की पावर आर माइनस वन। चलिए इसको सॉल्व करता हूँ, देखिए किस तरीके से आएगा। तो एन सी आर को factorial n upon factorial n minus r, okay, और कितना होता है factorial n upon factorial n minus r factorial r minus one जो हुआ करता है, सॉरी फैक्टोरियल आर होता है ये। और देखिए नीचे कितना है N C R minus one, तो N C R minus one को यदि मैं ऊपर सॉल्व करूंगा देखिए तो किस तरीके से N C R minus one solve होगा, factorial n upon factorial r minus one और n minus r plus one, इस तरीके से हो गया। चलिए मैं इसको कैंसिल करता हूँ, तो देखिए फैक्टोरियल एन से फैक्टोरियल एन कैंसिल हो जाएगा। ओके, ये फैक्टोरियल आर है, यहाँ पे आर माइनस वन कैंसिल हो जाएगा, केवल आर बच जाएगा, तो ये आर बच गया। यहाँ पे एन माइनस आर है, यहाँ n minus r plus one है, तो ऊपर कितना बचेगा n minus r plus one. तो आप डायरेक्टली एज ए रिजल्ट याद भी रख सकते हैं कि n C r plus one सॉरी अपने पास आर प्लस वन और आर टर्म का जो रेशियो आता है वो डायरेक्टली कितना आता है, n minus r plus one upon r. Multiply by कितना आएगा, देखिए मल्टीप्लाई बाई क्या चल रहा था यहाँ पे, अपने पास जो पावर्स हैं वो कितना है, x की पावर है ना, x की पावर देखिए n minus are ऊपर है और नीचे n minus r plus one, तो माइनस एन प्लस are और माइनस वन हो गया है, तो कितना हो गया ऊपर x की पावर माइनस वन मतलब हो गया कितना माइनस वन, ओके, और यहाँ पे कितना हो जाएगा a की पावर वन। तो ये डायरेक्टली आप रिजल्ट आप ये भी याद रख सकते हैं, आपको यदि सीधे सीधे सॉल्व करना हो तो इस रिजल्ट को भी आप याद रख सकते हैं, ओके। ये आ गया आपके पास यहाँ तक। तो अब क्या कह रहा है, ग्रेटेस्ट टर्म के लिए मैंने आपको बताया था T R plus one upon T R का जो कोफिशिएंट है वो क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन वन होना चाहिए। तो n minus r plus one upon r a upon x, अभी एक्स को आप हटा दीजिएगा, should be greater than one, okay. N minus r plus one upon r divide by x जो है वो क्या होगा, ग्रेटर देन वन होगा। तो यहाँ से आप एक तरीके से कह लीजिए कि एक बहुत ही ज़बरदस्त ये रिज़ल्ट आप यदि यहाँ पर याद रख लें तो बड़ी अच्छी बात होगी। ये वाला जो रिज़ल्ट आपके सामने अभी बन करके आया है, है ना, कौन सा रिज़ल्ट है, ये वाला रिज़ल्ट देखिए, okay, n minus r plus one upon r divide by a plus x. A क्या था आपका, ए था आपका कांस्टेंट टर्म, एक्स क्या था जिसमें आपके पास में वेरिएबल था, ठीक है ना, टू एक्स प्लस थ्री वाला जो टर्म था, ए आपका था वन हो जाएगा यहाँ पे, और एक्स आपके पास में कितना है, two x by three, x आपके पास यहाँ में है कितना, टू एक्स बाई थ्री। चलिए इसको सॉल्व कर देते हैं। देखिए तो फिलहाल यहाँ पर आपके पास में इसको मैं सॉल्व करूँगा तो किस तरीके से सॉल्व होगा, देखिए अब पर्टिकुलर इस क्वेश्चन पे आ जाते हैं। यहाँ तक तो आने के बाद आपके पास आपको किसकी वैल्यू मिलेगी, आर की वैल्यू मिलेगी, ठीक है ना। इसको करने के बाद आपके पास आर की वैल्यू मिलेगी और कुछ और रूल्स लगेंगे, बट वो रूल्स आपको जो है समझना पड़ेगा एक एग्जाम्पल के माध्यम से। तो आइए मैं फर्स्ट एक एग्जाम्पल लेता हूँ और आपको समझाता हूँ कि कैसे ये क्वेश्चन सॉल्व होगा। देखिए जैसे यही क्वेश्चन था one plus two two x upon three whole to power fifteen, तो सबसे पहले इसका जो है आर प्लस वन टर्म, या आप जो लीजिए आर प्लस वन टर्म ले लीजिए और आर टर्म का रेशियो निकाल लीजिए, तो r plus first first term equal to fifteen C r two x upon three की पावर कितना हो जाएगा, आर हो जाएगा, क्योंकि वन की पावर कुछ भी करते रहो कोई फर्क नहीं पड़ता, ये हो गया। तो वन प्लस ये अपने पास टू एक्स अपॉन थ्री की होल पावर कितना हो गया, आर हो गया, ठीक है। नीचे देखिए fifteen C r minus one, two x upon three की होल पावर कितना हो गया, r minus one, and it should be greater than कितना होना चाहिए, वन होना चाहिए। चलिए इसको सॉल्व कर लीजिए। इसको सॉल्व करने के बाद आपके पास क्या आ रहा है, देखिए इसको सॉल्व करने के बाद आपके पास आ रहा है फिर factorial fifteen upon factorial fifteen minus r, नीचे फैक्टोरियल फिफ्टीन और ऊपर कितना फैक्टोरियल आर माइनस वन, और यहाँ पे फैक्टोरियल आर और यहाँ पे कितना factorial 15 minus R plus one मतलब 16 माइनस are. चलिए और सिंप्लीफाई करता हूँ, आर माइनस वन से 15 से सबसे पहले 15 को कैंसिल कर दिया मैंने, ओके, आर माइनस वन से आर कैंसिल हो जाएगा और एक क्या बच जाएगा मेरे पास यहाँ पे, केवल नीचे आर बच जाएगा जो कि मैंने लिख दिया। ऊपर 16 माइनस आर और 15 माइनस आर से 15 माइनस आर फैक्टोरियल कैंसिल हो गया, ऊपर कितना बच गया 16 minus r multiply by two x by three, okay, multiply by two x by three should be greater than one, ये रूल रखना है हमको। देखिए 16 minus r upon r multiply by two x by three, ठीक है ना, ग्रेटर देन वन। अब देखिए आपको केवल कोफिशिएंट को लेना है, तो यहाँ पे 16 minus r multiply by two by three divide by three r greater than one, इसको सॉल्व कर लीजिए। देखिए एक्स की वैल्यू कितनी आ रही है, x should be less than thirty two by five, मतलब x should be less than, sorry x की वैल्यू नहीं बच्चों, आर की वैल्यू, तो r less than thirty two by five, तो आर की वैल्यू सिक्स पॉइंट वन से कम होगी, मतलब आर की वैल्यू आपको इंटीग्रल लेनी तो आप क्या ले लेंगे, सिक्स ले लेंगे। अगर यहीं पर आपको बोलता आर की वैल्यू 6.2 आती है तो that case में आपको आर की वैल्यू क्या लेनी पड़ती, सेवन, और मतलब सेवन मतलब सेवन प्लस वन मतलब कौन सा टर्म मैक्सिमम आपको क्वेश्चन देता, आठवां टर्म। और यहाँ पर सिक्स आ रही मतलब कौन सा टर्म आपको देगा, सेवेंथ टर्म आपको देगा। ओके, तो आपको यहाँ पे क्या देगा, सेवेंथ टर्म जो है आपको मैक ग्रेटेस्ट टर्म दे देगा आपको। चलिए एक चीज़ यहाँ नोट करिए, यहाँ पे अगर आर की वैल्यू इंटीग्रल आती है, जैसे आर इक्वल टू सिक्स आता है, तो उस केस में आपके पास में अगर आर की वैल्यू इंटीग्रल आती है तो दो टर्म आपके पास में मैक्सिमम आपको मिलेंगे, दो टर्म मिलेंगे, एक खुद वो आर और एक आर प्लस वन, है ना, मतलब कि आर तो आर के दो केस बनेंगे, एक तो आर इक्वल टू सिक्स और एक आर इक्वल टू सेवन, तो आर इक्वल टू सिक्स और आर इक्वल टू सेवन, ठीक है ना। तो आर इक्वल टू सिक्स और आर इक्वल टू सेवेंथ में अगर आपके पास आ चुका है तो मतलब कौन कौन से टर्म आपके मैक्सिमम वैल्यू देंगे। अगर आर इक्वल टू सिक्स आया है तो आर इक्वल टू सिक्स में यहाँ पे सेवेंथ टर्म और r plus one equal to कितना आ चुका है, सेवन मिल चुका है, मतलब कि यहाँ पर r plus one equal to कितना है, सेवेंथ मिल चुका है। तो आर की दो वैल्यू आपको मिली है यहाँ पर, एक आर की वैल्यू सिक्स आई है तो दोनों टर्म पे आपको मैक्सिमम वैल्यू मिलेंगी, एक सिक्स्थ पे और सेवेंथ पे और किस पे, सिक्स्थ पे, जी हाँ, ठीक है ना। तो इस समय आपको दो वैल्यू मैक्सिमम मिलेगी। अगर आर इंटीजर आता है, जैसे आर इक्वल टू सिक्स आ गया आपको, तो यहाँ पर आपको दो टर्म पे मैक्सिमम वैल्यू मिलेंगी, एक सिक्स पर और एक सेवन पर, ठीक है। तो याद रखिएगा इंटीग्रल वैल्यू आएगी तो आपको दो टर्म पे मैक्सिमम वैल्यू मिलेगी, बट यदि इंटीग्रल वैल्यू नहीं आएगी तो आपको एक टर्म पे ही मैक्सिमम वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है ना। चलिए नोट कर लीजिए। तो ये शॉर्ट ट्रिक बहुत ही ज़बरदस्त है, इससे आप जो है हाईएस्ट टर्म ऑफ कोफिशिएंट जो है वो निकाल सकते हैं, ठीक है, डन, यस। तो ये प्रोसीजर है हाईएस्ट कोफिशिएंट निकालने का जो मैंने आपको बता दिया, डन।